दोस्तों अगर आप भी YouTube पे शॉर्ट वीडियोस को अपलोड कर रहे हो तो आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि शॉर्ट वीडियो को वायरल कैसे करते हैं, ठीक है। उसकी बहुत ही अच्छे ट्रिक आपको बताने वाला हूं, तो video को लास्ट तक देखना। और साथ ही दोस्तों शॉर्ट वीडियो से रिलेटेड एक मिस्टेक जो आप कर रहे हो अपने चैनल पर, उसके बारे में भी आज की इस video में आपको बताऊँगा, जो कि आप लोगों को मैं चैनल चेक करता हूं दोस्तों, तो आप लोगों को मिस्टेक को कर रहे हो, इस वजह से आपकी जो है आगे जाकर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस video को कंप्लीट देखना पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए। और साथ ही मैं आपको शॉर्ट वीडियो को वायरल करने का ट्रिक बताने वाला हूँ, तो आप लोग video को लास्ट तक देखना और video को लाइक करना अगर आपको पसंद आए तो, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। और शॉर्ट वीडियो का एसईओ किस तरीके से करते हैं, शॉर्ट वीडियो को अपलोड किस तरीके से करते हैं, इससे रिलेटेड वीडियो अगर आपको देखनी है दोस्तों तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखना। एंड स्क्रीन पे मैं उन वीडियोस को लगा दूंगा या फिर आप चैनल की प्लेलिस्ट में भी उन वीडियोस को चेक कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको अपना चैनल दिखाने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो चैनल है दूसरा वाला टेक चैनल, जिस पर मैं शॉर्ट वीडियोज़ अपलोड करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला चैनल है, ठीक है। और 150 के लगभग यहाँ पे सब्सक्राइबर होने वाले। शॉर्ट वीडियो से रिलेटेड ही यहाँ पे मैं वीडियो डालता हूँ। और यहाँ पे देखोगे आप लोग तो यहाँ पे सारी वीडियोज़ मेरी शॉर्ट वीडियोज़ ही है, ठीक है। कोई कोई वीडियो दोस्तों जिस पे वन के व्यूज़ गया है, ज़्यादा वीडियोज़ मैंने अपलोड नहीं कर रखी है। इसके अलावा दोस्तों कीवर्ड और जो टॉपिक है वीडियो का वो भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पे आप देखोगे ये मैंने वीडियो बनाई थी कम्युनिटी टैब कैसे इनेबल करें इसके ऊपर, और यहाँ पे पंद्रह दिन हो गया इस वीडियो को, ठीक है। इसके बाद इस पर व्यूज़ आना बिल्कुल बंद हो गया है, यहाँ पे आप देख सकते हो। यानी कि दोस्तों अगर आप ऐसे टॉपिक को सिलेक्ट करते हो वीडियो बनाने के लिए जिसके सर्च बहुत कम है तो आप लोगों को शॉर्ट वीडियो पे भी व्यूज़ नहीं मिलेगा। कि तो दोस्तों आप लोग यूट्यूब पर सर्च करोगे, ठीक है, यहाँ पे जैसे मुझे सर्च करना है how to viral short video on YouTube, तो इसके अलावा यहाँ पे आप देखोगे नीचे भी शॉर्ट वीडियो आपको नज़र आएगी। तो दोस्तों जिस टॉपिक की सर्च सबसे ज़्यादा है, अगर आप उस टॉपिक पे वीडियो बनाते हो तो आपकी जो शॉर्ट वीडियो है उस पर भी कंटिन्यूसली व्यूज़ आता रहेगा। जैसे कि यहाँ पे आपको मैं एक वीडियो दिखाता हूँ यहाँ पे, ठीक है, ये वाली वीडियो आप देख सकते हो, यूट्यूब मोनेटाइजेशन कैसे इनेबल करें, ठीक है। इस पे मैंने वीडियो बनाया था, सत्रह दिन यहाँ पे हो चुका है। अब इसके बाद यहाँ पे अंदर देखोगे दोस्तों आप तो इस पे जो कंटिन्यूसली व्यूज़ आ ही रहा है, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल जीरो व्यूज़ नहीं हुआ है, यानी कि धीरे धीरे इस पर व्यूज़ बढ़ ही रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो, यानी कि दोस्तों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है टॉपिक, आप किस टॉपिक को लेके अपनी शॉर्ट वीडियो को बनाते हो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब दोस्तों आप लोग कमेंट करते हो कि सर मेरी short video viral नहीं हो रही है, तो वायरल से दोस्तों आपका मतलब ये हो सकता है कि देखो आप अगर शॉर्ट वीडियो को सही से बनाते हो और सही से उसका एसईओ करते हो, जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियोस में बता रखा है, तो आप लोगों के दोस्तों मोस्ट ऑफ चांस, बहुत ज़्यादा चांस है कि आपकी वीडियो जो है वो वायरल हो जाएगी, यानी कि उस पर व्यूज़ आना तो स्टार्ट हो जाएगा, बिल्कुल जीरो व्यूज़ नहीं रहेगा, मतलब व्यूज़ आना आपका स्टार्ट हो जाएगा पाँच सौ व्यूज़ आठ सौ व्यूज़ का समथिंग, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। मैं भी उसी तरीके से एसईओ करता हूँ और टॉपिक का भी इंपॉर्टेंट होता है और टाइमिंग का भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और यहाँ पे दोस्तों अगर आप एक ही दिन में ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ चाहते हो कि आपको मिलियन ऑफ व्यूज़ मिल जाए अपनी वीडियोस में, तो आपको टॉपिक भी कुछ ऐसा सिलेक्ट करना पड़ेगा जिस पे काफ़ी अच्छे व्यूज़ है। जैसे कि दोस्तों आप शॉर्ट वीडियो में देखोगे जो बड़े बड़े क्रिएटर हैं, ठीक है, उनके ऊपर लोगों ने वीडियो बना रखी है, उनकी छोटी छोटी क्लिप डाल रखी है शॉर्ट वीडियो के थ्रू, तो उस पर उनके काफ़ी अच्छे व्यूज़ है। यानी कि दोस्तों जिस टॉपिक की सबसे ज़्यादा सर्च है, जिसको लोग सबसे ज़्यादा देखना पसंद करते हैं, ऐसे टॉपिक को भी अगर आप सिलेक्ट करोगे शॉर्ट वीडियो बनाने के लिए, तो उस पर आपको काफ़ी अच्छे व्यूज़ और सब्सक्राइबर मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों आप ये गलती बिल्कुल भी मत करना। इस वीडियो को लास्ट में आप लोग देखोगे, मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके जो शॉर्ट वीडियो के अलावा जो बड़ी वीडियोज़ है उस पर व्यूज़ नहीं आता, उसका रीज़न क्या है और आपको कौन सी ऐसी गलती नहीं करनी है अगर आप शॉर्ट वीडियो बनाते हो, ठीक है। इस वीडियो को लास्ट तक देखो। अब दोस्तों आप लोग कमेंट करते हो कि सर हम जब शॉर्ट वीडियो अपलोड करते हैं तो उस पर तो हमारे व्यूज़ आ जाते हैं, ठीक है, लेकिन जो रेगुलर वीडियोज़ है जिससे हमारा चार चार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट होगा, उस वीडियो को दोस्तों जब आप अपलोड करते होंगे उस पर आपको उतना अच्छे व्यूज़ नहीं आते होंगे। तो आज इस वीडियो में मैं आपको इसी बारे में बताने वाला हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक चैनल है, ठीक है, किसी भाई का चैनल है। यहाँ पे इसकी भाई की आप मोस्ट पॉपुलर वीडियो देखोगे तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग सारे शॉर्ट वीडियोज़ है और इस पर सबसे ऊपर वाली वीडियो है नब्बे हज़ार तक व्यूज़ गया है एक मंथ में। इंस्टाग्राम पर फॉलोवर कैसे बढ़ाए, इस पर इसने एक शॉर्ट वीडियो बनाई थी भाई ने और यहाँ पे नब्बे हज़ार इस पर व्यूज़ आए, ठीक है। अब दोस्तों आप यहाँ पे समझना कि नब्बे हज़ार इस टॉपिक पे यानी इस वीडियो पे जो व्यूज़ है इससे काफ़ी अच्छे इनको सब्सक्राइबर मिलेंगे। अब इसी टॉपिक से रिलेटेड दोस्तों यहाँ पे इन्होंने एक बड़ी वीडियो बनाई, यहाँ पे आप देख सकते हो तीन मिनट की वीडियो है, ठीक है। जो रेगुलर वीडियोस हम अपलोड करते हैं जिससे हमारा वॉच टाइम कंप्लीट होगा, वो वाली वीडियो यहाँ पर इन्होंने अपलोड की है और वन वीक में वन के तक व्यूज़ यहाँ पे गया है, एक हज़ार व्यूज़ गया है, जो काफ़ी अच्छा व्यूज़ है। और यहाँ पे आप देख सकते हो अगर टॉपिक इसी टॉपिक से रिलेटेड यहाँ पे भी इन्होंने वीडियो बनाई है जो कि एक घंटा एक दिन हो गया, ठीक है। यहाँ पे तीन सौ सत्रह व्यूज़ आए हैं, ठीक है। यानी कि दोस्तों कहने का सिंपल सा मतलब ये है कि जो भी आपकी शॉर्ट वीडियो है वो वायरल हो जाती है या फिर उस पर काफ़ी अच्छा व्यूज़ आ जाता है। उसी टॉपिक से रिलेटेड अगर आप बड़ी वीडियोस अपलोड करोगे तो आपको व्यूज़ मिलेंगे और आपका जो सब्सक्राइबर है दोस्तों वो भी इंक्रीज़ होगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है कि अगर आप शॉर्ट वीडियो अपलोड कर रहे हो अपने चैनल पे तो शॉर्ट वीडियो दोस्तों आपके टॉपिक से रिलेटेड ही होना चाहिए, ताकि कोई शॉर्ट वीडियो अगर आपकी वायरल हो या फिर अच्छे व्यूज़ आए उस पर और उससे आपको जो सब्सक्राइबर मिलेंगे वो आपकी बड़ी वीडियो को भी देखेंगे। यानी कहने का मतलब है कि अगर आप एजुकेशन वाली वीडियोज़ बनाते हो तो एजुकेशन से रिलेटेड ही आपको शॉर्ट वीडियोज़ अपलोड करनी है, टिप्स एंड ट्रिक्स से रिलेटेड, मैथमेटिक्स के ट्रिक्स से रिलेटेड, ठीक है। ऐसे ही अगर आपको शॉर्ट वीडियो अपलोड करनी है, अगर आप कोई और टॉपिक पे वीडियो बनाते हो और आपकी कोई और टॉपिक पे शॉर्ट वीडियो वायरल है और आप उससे अलग टॉपिक पे अगर बड़ी वीडियो बनाओगे तो आपकी व्यूज़ नहीं आएंगे। ये गलती आपको नहीं करनी है।